आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट रसभरा आंवले का मुरब्बा। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। स्वादिष्ट होने के साथ साथ ये गुणकारी भी बहुत होता है। इसे आप चार से पाँच सालों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आप तो जानते ही होंगे, आंवले का मुरब्बा जितना पुराना होता है उतना ही और भी ज़्यादा गुणकारी होता है। आंवले का मुरब्बा बनाते समय हमें कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, इसी के साथ आंवले का मुरब्बा सही तरीके से कैसे बनता है, इसके बारे में सारी महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। आप इसे अंत तक देखिए। नमस्कार, nishamadhurima recipes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ आंवले का रस भरा मुरब्बा बनाने की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी। आंवले का मुरब्बा बनाने के लिए हमने यहाँ एक किलो ताज़े बड़े-बड़े आंवले ले लिए हैं। इस तरह से आंवले हमें लेना है। इसमें ये थोड़े से पत्तियों के दाग होते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसे हमने साफ़ पानी से धोकर इसका सारा पानी अच्छे से निथार लिया है।
अभी हम आंवलों को मुरब्बा बनाने के लिए तैयार करेंगे।
मैंने यहाँ एक फोर्क ले लिया है। इसकी मदद से हमें आंवले में इस तरह से छेद कर लेना है। आप चाहे तो चाकू की मदद से भी छेद कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमें छेद करना है, लेकिन बहुत ही सावधानी से हमें इस काम को करना है, वरना ये फोर्क हमारे हाथ में भी लग सकता है। मैंने फटाफट एक आंवले में छेद कर लिए हैं। इसी तरह से बाकी के बचे हुए सभी आंवले में मैं इसी तरह से छेद कर लूँगी। इस तरह से आंवले में छेद करने से क्या होता है कि चाशनी अंदर तक जाती है और Awla अच्छे से पक जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो मुरब्बा बनता है वो सालों साल अच्छा रहता है। अभी हमने फटाफट सारे आंवले में छेद कर लिए हैं। अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। हमने एक छोटा टुकड़ा फिटकरी का ले लिया है। इसे हम कूटकर इसका पाउडर बना लेंगे। हमने फिटकरी को कूटकर पाउडर बना लिया है। मैंने यहाँ एक स्टील का बड़ा सा बर्तन ले लिया है। इसमें मैंने पानी लिया है। इसमें हमने इतना पानी लिया है जिसमें आंवले आसानी से डूब जाए।
इसमें एक छोटा चम्मच फिटकरी का पाउडर डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे।
इसमें अभी हम छेद किए हुए सारे आंवले डाल देंगे। इसे अभी हम ढक देंगे और ढककर पाँच से छः घंटों के लिए ऐसे ही रख देंगे। आप चाहे तो इसे रात भर भी ऐसे छोड़ सकते हैं। इससे क्या होता है कि आंवले का कसैलापन थोड़ा कम हो जाता है। पाँच से छः घंटे पूरे हो चुके हैं। अभी हम इसका ढक्कन हटाएंगे। आंवलों ने फिटकरी वाला पानी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। अभी हम इस पानी में से आंवले निकाल लेंगे। इन्हें अभी हम एक बाउल में निकालेंगे। हमने सारे आंवले बाउल में निकाल लिए हैं। अभी हम इन आंवलों को साफ़ पानी से एक से दो बार अच्छे से धो लेंगे। मैंने फिटकरी वाला पानी फेंक दिया है और दूसरा पानी इसी बर्तन में ले लिया है। इस पानी में से अभी हम आंवलों को धो लेंगे।
हमने आंवलों को अच्छे से धो लिया है। इसे अभी हम एक टोकरी में रखेंगे ताकि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। आज हम आंवले का मुरब्बा मिश्री से बनाने वाले हैं। मिश्री से बनने वाला मुरब्बा बहुत ही गुणकारी होता है। हमने यहाँ ये धागे वाली मिश्री ले ली है। यही असली मिश्री की पहचान होती है। आप देखिए इस तरह से ये मिश्री आती है। इसे हम थोड़े छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आप चाहे तो मिश्री की जगह चीनी या गुड़ से भी ये मुरब्बा बना सकते हैं। देखिए हमने इसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। अभी हम इसे मिक्सी में से पाउडर कर लेंगे ताकि हमारा जो मुरब्बा है वो बहुत जल्दी बन जाए। हमने मिश्री को पीसकर पाउडर बना लिया है। हम इसे दो बैचेस में पीसने वाले हैं। अभी हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप मिश्री की जगह चीनी से इस मुरब्बा को बनाते हैं तो आपको इसे पीसने की आवश्यकता नहीं होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। आंवलों का एक्स्ट्रा पानी निकल चुका है। हमें इन्हें पोंछ कर नहीं लेना है, सिर्फ इनका पानी निकल जाए इतना ही हमें इन्हें सुखाना है। इसमें अभी हम मिश्री का पाउडर डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। हमने मिश्री का पाउडर किया है, इसकी वजह से ये मुरब्बा बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। इसके ऊपर ढक्कन रखकर इसे हम तीन से चार घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, या फिर आप इसे रात भर के लिए भी रख सकते हैं। तीन से चार घंटे पूरे हो चुके हैं, हम इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए मिश्री पूरी तरह से घुल चुकी है, इसकी चाशनी बन चुकी है। इसे अभी हम अच्छे से मिला देंगे। अभी हमने इसे पकने के लिए गैस पर रख दिया है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे। जैसे जैसे ये मुरब्बा पकते जाएगा वैसे वैसे आंवले का कलर चेंज होगा और हमारी चाशनी भी गाढ़ी हो जाएगी।
अभी चाशनी उबलना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं अभी आंवले का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है, लेकिन ये पूरी तरह से नहीं पके हैं। हमें इन्हें पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट होने तक पका लेना है। जैसे जैसे आंवले पकते जाएंगे इनका कलर चेंज होते जाएगा और चाशनी भी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। हमें इसे पूरी तरह से पकाने के लिए 30 से 35 मिनट लग सकते हैं। इस समय गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है और इसे बीच-बीच में चलाते रहना है, वरना ये तले से जल सकता है। 30 से 35 मिनट पूरे हो चुके हैं। हमने इस आंवले के मुरब्बे को लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हैं आंवले पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और चाशनी भी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। इसका कलर भी चेंज हो चुका है।
हम इसे चेक करेंगे कि ये अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है या नहीं। देखिए अभी ये एक तार की चाशनी बन चुकी है। जैसे ही ये चाशनी और ठंडी होगी और काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। हमें इसे और नहीं पकाना है। इसमें अभी हम एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो आप डालिए या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला देंगे।
अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि आंवला किस तरह से पक चुका है। देखिए, हम इसे चम्मच से तोड़कर देखते हैं तो ये आंवला बहुत ही आसानी से टूट रहा है। एकदम गुलाब जामुन की तरह ही ये सॉफ्ट हो चुका है। आंवले को हमें इतना ही पकाना है। अगर हम इसे और ज़्यादा पकाएंगे तो ये ओवर कुक हो जाएगा और एकदम रबड़ की तरह बन जाएगा, इसीलिए हम इसे और नहीं पकाएंगे। चाशनी अभी काफ़ी गर्म है, इसीलिए अभी हम इस आंवलों को एक बाउल में निकाल कर रख देंगे और चाशनी को पूरी तरह से ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। जब ये चाशनी पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। चाशनी पूरी तरह से ठंडी होने के बाद हमने इसमें आंवले डाल दिए हैं। आप देख सकते हैं आंवले का मुरब्बा बनकर तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसे अभी खाना शुरू कर सकते हैं, लेकिन आंवले का मुरब्बा जब थोड़ा अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है, इसमें चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है, तभी इसे खाने का मज़ा और भी बढ़ता है और इसका कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो जाता है। हम इसे ढककर आठ से दस घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और बीच-बीच में इसे एक दो बार अच्छे से मिला देंगे। आठ से दस घंटे पूरे हो चुके हैं। हम इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए अभी हमारा आंवले का मुरब्बा परफेक्ट बन चुका है। चाशनी का कलर भी आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर आया है, एकदम शहद की तरह ही ये चाशनी लग रही है। और आंवले भी आप देख सकते हैं, आंवलों का कलर भी बहुत चेंज हो चुका है और आंवलों ने चाशनी भी अच्छे से एब्जॉर्ब कर ली है। इसे अभी हम सर्विंग बाउल में निकालेंगे। आंवले का मुरब्बा खाने के लिए रेडी है। इस तरह से अगर आप आंवले का मुरब्बा बनाते हैं तो आपके हाथों से बना हुआ मुरब्बा चार से पाँच सालों तक अच्छा रहता है और कभी भी ख़राब नहीं होता है। अगर आप आंवलों को कम पका लेते हैं या फिर चाशनी को काफ़ी पतला रखते हैं तो इससे आंवले का मुरब्बा ख़राब हो सकता है। देखिए इस तरह से पका हुआ हमारा आंवले का मुरब्बा होना चाहिए। अगर हमारा आंवले का मुरब्बा परफेक्ट पक जाता है तो इसे आपको फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। इसे स्टोर करने के लिए आप किसी भी कांच या सिरेमिक के एयर टाइट कंटेनर का यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हमने इसे एक कांच के कंटेनर में निकाल लिया है। जब भी आप किसी भी कंटेनर में आंवले का मुरब्बा स्टोर करें तो उस बर्तन को हमेशा साफ़ करते रहें। इसके ऊपर जो चाशनी लग जाती है उसे टिश्यू पेपर या किसी भी साफ़ कपड़े से पोंछते रहें। जब भी आपको समय मिले बीच-बीच में आप इस कंटेनर को इस तरह से हिला दीजिए ताकि आंवले चाशनी में अच्छे से डूबे रहें।
आंवले का मुरब्बा बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जितने आंवले लेते हैं सेम क्वांटिटी में आपको चीनी, गुड़ या फिर मिश्री लेनी है, तभी आपका मुरब्बा एकदम परफेक्ट बनेगा। आप भी इस तरह से आंवले का स्वादिष्ट एवं गुणकारी मुरब्बा ज़रूर बनाकर देखिए और आपका मुरब्बा कैसे बना है हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस यूज़फुल रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए।
आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।